नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। UPTET, SUPERTET, REET 2021 के लिए गणित विषय के अंतर्गत आज हम देखेंगे हमारी क्लास नंबर फोर। टॉपिक हमारा चल रहा है लाभ और हानि प्रतिशत। इससे पहले हमने क्लास नंबर तीन देखी थी, साइड में आई बटन में आपको पिछला वाला वीडियो मिल जाएगा। और आज का हमारा जो टाइप होगा उसको देखने से पहले पिछले वाले टाइप में सिक्स नंबर तक हमने देखा था, जिसमें पिछले वाले वीडियो में हमने दो प्रश्न पूछे थे। तो सबसे पहला प्रश्न है, इसका सॉल्यूशन जो है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले प्रश्न में कह रहा था कि एक दुकानदार चार रुपए में पांच की दर से नींबू खरीदता है, चार रुपए में खरीदता है, किसकी दर से? पांच की दर से, तो आप एज इट इज लिख देंगे। फिर पांच रुपए में चार की दर से खरीदता है, तो पांच रुपए में चार की दर से बेचता है। पहले खरीदता है फिर बेचता है, तो ये आपका पहला वाला कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, बाद वाला सेलिंग प्राइस। अब मैंने क्या कहा था, जो वस्तुएं होती हैं इनको बराबर कर लीजिए, तो आप क्या कीजिए, दोनों में ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए। इसको आप चार से कर देंगे तो बीस बन जाएगा, इसको आप पाँच से करिए तो बीस बन जाएगा। यानी कि कॉस्ट प्राइस आपका क्या होगा, जब चार को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह रुपये में बीस की दर से, और सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, पच्चीस रुपये में बीस की दर से। अब देखिए दोनों साइड बीस बराबर हो गया। अब यहाँ से आप देखिए कि सोलह रुपए में कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं और पच्चीस रुपए में सेलिंग यानी बेच रहे हैं, तो कितने का आपको प्रॉफिट हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है ये तो समझ में आ रहा है, ज़्यादा में आप बेच रहे हैं तो कितने का हो रहा है, पाँच इधर चार उधर, यानी कि नौ का आपको प्रॉफिट हो रहा है। और किस पर होता है, हमेशा कॉस्ट प्राइस पर होता है, यानी कि सोलह रुपए पर हो रहा है। परसेंट निकालने के लिए गुणे सौ पूछा था लाभ या हानि परसेंट, तो आप यहाँ पर लिख जरूर दीजिएगा कि, यानी लिखना तो होता नहीं है, प्रश्न में ही ऑप्शन में रहता है लाभ इतना या हानि इतना, तो ध्यान रखिएगा हानि या लाभ में से जो भी ऑप्शन में दे रखा होगा वही आप टिक करेंगे। तो यहाँ पर लाभ हो रहा है तो नौ बटे सोलह गुणे सौ आप सॉल्व करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। बाकी सही बटा में छप्पन सही एक बटे चार समथिंग कुछ आएगा, वो आप स्वयं से कर सकते हैं। तरीका मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट देखते हैं आपका प्रश्न, जो भी पिछले वीडियो में हमने पूछा था कि एक आदमी ने कुछ संतरे दो रुपए में एक की दर से और उतने ही संतरे एक रुपए में दो की दर से खरीदे। तो मैंने क्या कहा, जब दो कॉस्ट प्राइस दे रखी होती पहले उसको हम संयुक्त रूप से एक बनाते हैं। तो कुछ संतरे उसने जो खरीदे हैं दो रुपए में एक की दर से, तो आप लिखेंगे कॉस्ट प्राइस ही लिख सकते हैं पहले, कॉस्ट प्राइस जो है वो दो रुपए में एक की दर से। जो दूसरा कॉस्ट प्राइस प्रश्न में दे रखा है कि उतने ही संतरे उसने एक रुपए में, तो हम इसको एक और कॉस्ट प्राइस लिखेंगे क्या, कि एक रुपए में दो की दर से। अब हम यहाँ पर हम वस्तुओं को बराबर करते हैं, तो ऊपर भी आप बराबर करने के लिए देखिए नीचे दो बनाना है आपको, तो कुछ ना कीजिए, केवल इसी में दो से गुणा कीजिए। इसमें तो आप एक से भी करेंगे तो मान वही रहेगा, यानी आपका जो कॉस्ट प्राइस है वो क्या बन जाएगा, दो को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो चार रुपए में दो की दर से, और दूसरा वाला जो कॉस्ट प्राइस था वो क्या बन जाएगा, एक रुपए में दो की दर से। देखिए ये वस्तुएं आपकी बराबर हो गई। अब चार रुपए में दो और एक रुपए में दो के हिसाब से जो नया कॉस्ट प्राइस यानी जो सिंगल कॉस्ट प्राइस है वो उनको जोड़ के निकाल लीजिए, यानी पाँच रुपए में चार की दर से इसको जोड़ेंगे ऐसे ऐसे, तो आपका पाँच रुपए में चार की दर से एक कॉस्ट प्राइस सिंगल निकल आया।
प्रश्न के दूसरे हिस्से में कह रहा है कि सभी चार संतरे वो तीन रुपए की दर से जो है वो उसने बेच दिए, यानी जो सेलिंग प्राइस होगा वो क्या होगा, चार संतरे हैं तो आप रुपए पहले लिख रहे हैं तो तीन रुपए में चार के हिसाब से ऐसे लिखिए। ऐसा करते हैं इसके नीचे लिख देते हैं ताकि आपको और ज़्यादा सही तरीके से समझ में आए। जो सेलिंग प्राइस है वो आपका कैसे दे रखा है, वो दे रखा है तीन रुपए में चार की दर से। चार संतरे हैं तीन रुपए की दर से, तो रुपए हम पहले लिख रहे हैं और जो बाद वाला मान है वो बाद में लिख रहे हैं। अब ये ऑलरेडी बराबर है, आप देख रहे हैं, तो आप कुछ नहीं देखेंगे, ये देखेंगे कि कॉस्ट प्राइस कोई चीज़ आप पाँच रुपए में जो है वो खरीद रहे हैं और सेलिंग प्राइस यानी कि तीन रुपए में जो है वो बेच रहे हैं, तो आपको लाभ हो रही कि हानि हो रही है? आप कहेंगे हानि हो रही। कितने की हानि हो रही है? दो रुपए की हानि हो रही है। इस चीज को आपने समझा। अब दो रुपए की जो हानि हो रही है वो कितने पर हो रही है, तो इस पांच पर हो रही है। कॉस्ट प्राइस पर हमेशा होती है, तो आप क्या कहेंगे दो बटे पांच गुणे सौ, ये आपका हानि परसेंट जो है वो निकल आएगा। पांच से इसे अच्छा आप सॉल्व करेंगे तो पांच दूना दस, जीरो और बीस गुणे दो होता है आपका चालीस परसेंट। तो यहाँ पर आप क्या कहेंगे, लॉस परसेंट आपका चालीस परसेंट जो है वो हो जाएगा। उम्मीद करते हैं अब इस टाइप से कैसे भी प्रश्न आपसे पूछा जाए, इस टाइप के प्रश्नों में आप आसानी से कर ले जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं हमारे अब हमारे नेक्स्ट टाइप की तरफ। यही प्रश्न टाइप से आता है, पर टाइप नंबर सेवन में हम उसे देख रहे हैं क्योंकि प्रश्न में थोड़ा सा एडवांस तरीके से चीजें दे रखी होती हैं। तो प्रश्न आपका है कि एक सब्जी विक्रेता एक रुपए में छह की दर से नींबू जो है वो खरीदता है और वो क्या कर चाहता है कि इस पर उसको बीस परसेंट का लाभ भी मिले, तो वह इस पर बीस परसेंट लाभ प्राप्त करना जो है वो चाहता है। तो एक रुपए में कितने नींबू उसको बेचने होंगे, ये आपका जो है वो प्रश्न है। अभी तक हम देख रहे थे अलग-अलग हम उसको बनाते थे, पर अब यहाँ पर ये प्रश्न दे दिया गया है कंडीशन, कितने नींबू बेचने होंगे, कि एक सब्जी विक्रेता एक रुपए में छह की दर से नींबू खरीद रहा है और वह इस पर बीस परसेंट का लाभ भी प्राप्त करना चाह रहा है, तो क्या करना पड़ेगा उसे एक रुपए में कितना। तो देखिए जो खरीद रहा है एक रुपए में छह की दर से, ये क्या है, क्रय मूल्य है, कॉस्ट प्राइस है। वो मैंने क्या कहा था, आप हमेशा हंड्रेड परसेंट मानते हैं और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आपको एक रुपए में छह की दर से एक बटे छह दे रखी है, बिल्कुल। और कह रहा है कि इस पर बीस परसेंट लाभ कमाना है, यानी एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू आप निकाल लीजिए। तो एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू निकालने के लिए एक बटे छह एक गुणे एक सौ बीस कर लेते हैं। जितने की भी वैल्यू निकालते हैं हम यही तो करते हैं कि जब उससे ज़्यादा होती तो उसी से मल्टीप्लाई करते हैं। अब छः से इसको सॉल्व कीजिए, और एक चीज का और ध्यान दीजिएगा कि ये जो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड है तो ये डिवाइड भी हंड्रेड से आप करेंगे। कहने का मतलब ये है कि जब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू दे रखी है तो एक की निकालते हैं पहले, तो एक बटे छः गुणे, यानी जो यहाँ पर मान दे रखा होता है उसके बटे में चला जाता है, तो इसीलिए पहले एक की वैल्यू निकालते हैं, फिर हंड्रेड परसेंट की, फिर जितना पूछा गया वो, तो इसीलिए डिवाइडेड हंड्रेड भी जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो छः दूना बारह, जीरो, इससे काटिए तो इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, दो से काटेंगे तो दो पंचे दस, यानी कि आपका यहाँ से मान क्या आया, एक बटे पाँच आया। अब एक बटे पाँच का मतलब यही है कि एक रुपए में उसे कितने नींबू बेचने होंगे, तो पाँच नींबू जो है वो बेचने होंगे। तो देखिए कितनी आसानी से इस प्रकार के प्रश्न को हमने कर लिया। रब करते हैं इन सारी चीजों को। अब बढ़ते हैं हमारे टाइप नंबर एट की तरफ, जो कि इस ये जो अभी तक टाइप प्रश्न आप देख रहे थे उनसे एकदम डिफरेंट होंगे। तो टाइप नंबर एट में किस प्रकार के प्रश्न आते हैं उनकी बात करते हैं। तो जैसे आपका एक दुकानदार है, अधिकतर प्रश्न आपने देखेंगे जो कम तौल वाले आते हैं वो हम इसमें देखेंगे। एक दुकानदार जो अपनी वस्तुएं हैं उनको क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन एक किलो की जगह पर 900 ग्राम जो है प्रयोग करता है। अब जब कम का यूज कर रहा है तो जाहिर सी बात है उसे लाभ होगा, तो कितने प्रतिशत लाभ होगा यही आपको जो है बताना होता है। इस टाइप के प्रश्न भी बहुत पूछे जाते हैं। तो प्रश्न एक, एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूं आपके लिए कि एक दुकानदार क्या करता है, अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन थोड़ी सी घपलाबाजी ये करता है कि एक किलो की जगह 900 ग्राम का प्रयोग जो है वो कर रहा है। अब उसको लाभ जो हो रहा है वो कितने परसेंटेज का हो रहा है वो आपको बताना है। तो देखिए फॉर्मूला भी होता है इसका, पर बिना फॉर्मूले के सबसे पहले हम करते हैं। तो यहाँ पर बिना फॉर्मूले में आप क्या कहेंगे कि एक किलो को हम थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि सौ रुपए के बराबर है। इस तरीके से समझिए इसको, एक किलो हमने मान लिया सौ रुपए के बराबर है कि कोई चीज़ वो खरीदने कोई व्यक्ति आया है और एक किलो खरीदने आया है और एक किलो की वो वैल्यू सौ रुपए मान लीजिए गुड़ है, गुड़ है आप दुकान पर खरीदने जाते हैं और उसकी वैल्यू क्या है, सौ रुपए है एक किलो की। पर दुकानदार ने थोड़ी सी होशियारी ये की कि नौ सौ ग्राम जो है उसका ही बाट का यूज़ किया, तो जो ये सौ ग्राम का डिफरेंस आ रहा है तो उसने वो चीज़ दी कितने की, तो आप कहेंगे नब्बे रुपए की दी, क्योंकि जब एक किलो में एक हज़ार ग्राम होते हैं तो सौ ग्राम की वैल्यू दस रुपए के बराबर होगी, तो नौ सौ ग्राम की वैल्यू नब्बे रुपए के बराबर होगी। बिल्कुल। अब जो प्रतिशत लाभ होता है, प्रॉफिट होता है, वो मैंने क्या बताया था कि निकालने के लिए कितने का उसे लाभ हुआ, दस रुपए का लाभ हुआ। किस पर हुआ, तो इस टोटल पर नहीं हुआ, इस नब्बे रुपए पर हुआ और गुणे सौ। बस इसको आप सॉल्व करेंगे तो इस जीरो से इस जीरो को काट दीजिए, सौ बटे नौ आपका होगा, जो कि ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत जो है वो हो जाएगा। ये इस प्रश्न का करने का पहला तरीका है। टेंशन ना लीजिए, नहीं आपको कठिन लग रहा होगा, और भी तरीके हम देखेंगे। और ये ना सोचिएगा क्या कि अरे वो तो कोई चीज़ सौ रुपये में है और नब्बे परसेंट के हिसाब से सीधा सीधा उसका दस परसेंट लाभ हो रहा है, क्योंकि इस टाइप के प्रश्नों के लिए सूत्र भी होता है, वो भी मैं इस अगले वाले टाइप में बता देता हूँ। सूत्र होता है आपका एक हजार minus M upon M into hundred, ये आपका सूत्र होता है। जहाँ पर जो एम है ये आपका वो वैल्यू है जो कि प्रश्न में दे रखा है कि वो ओरिजिनल की जगह जितना ग्राम यूज कर रहा है, यानी कि 900, तो आप इसकी जगह रखेंगे 900, एक हजार माइनस नौ सौ और बटे नौ सौ और गुणे सौ। अब एक हजार में से नौ सौ घटाएंगे तो कितना बचेगा, सौ बचेगा। तो आपका क्या हो जाएगा, सौ बटे नौ सौ गुणे सौ। अब इसे आप सॉल्व करिए तो जीरो से जीरो काट दीजिए, जीरो से जीरो, तो आखिरी में क्या आया, दस बटे नौ आया। और दस बटे नौ की वैल्यू क्या होती है, वही आपकी ग्यारह सही एक बटे नौ। तो यहाँ पर आप लिख भी सकते हैं ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट आपका हो जाएगा। और इसी प्रश्न को करने का तीसरा तरीका भी होता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। इसको यहाँ पर लाइन खींच देते हैं। तीसरा इसका फॉर्मूला होता है एक्स अपॉन एक हजार माइनस एक्स इंटू हंड्रेड, जहां पर जो एक्स है वो क्या है, वो जितने ग्राम कम तौल रहा है, जितने ग्राम कम तौल रहा है वो यहाँ पर आप वैल्यू रखते हैं, जितने ग्राम कम तौल रहा है। तो देखिए कितना कम तौल रहा है, तो आपका एक हजार एक किलो की जगह पर 900 ग्राम यूज कर रहा है, तो 100 ग्राम का जो अंतर आ रहा है वही तो कम तौल रहा है। तो ये x की वैल्यू यहाँ पर 100 आप रखेंगे, तो 100 बटे एक हजार में से 100 घटेगा तो बचेगा 900 और गुणे 100। देखिए वही वैल्यू आएगी, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, सौ बटे नौ आया, यानी यहाँ भी ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा। तो इन तीनों तरीकों में से जो आपको सबसे बेस्ट लगे वो इसको एकदम दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि अब जस्ट इसके बाद वही सेम यही पैटर्न पर क्वेश्चन कराने जा रहे हैं, आप लोग सभी लोग सॉल्व करके इसको देखिए। तो ये है आपका प्रश्न, एक दुकानदार क्या करता है, अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर बेचने की बात करता है, और लेकिन वो एक किलो की जगह पर 800 ग्राम जो है वो भार ही तौलता है, तो उसका लाभ प्रतिशत जो है वो कितना होगा। प्रश्न की लैंग्वेज में ये ध्यान दीजिएगा कि अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर बेचने की बात करता है, जिस टाइप से आपकी लैंग्वेज प्रश्न में लिखी होगी। तो जैसे अभी हमने किया सेम एज it is करते हैं इस प्रश्न को भी। तो सबसे पहले दोनों ही फॉर्मूले पर ही वाले प्रश्न तरीके से हम आपको बता देते हैं। पहला फॉर्मूला था एक हज़ार minus M upon M multiplied में हंड्रेड। एम यहाँ पर क्या वैल्यू थी? एम वो वैल्यू थी जो जितने ग्राम वो जो है वो भार ही तौलता है, यानी कि एम की जगह आप रखेंगे 800। तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक हज़ार माइनस आठ सौ और बटे में भी आप क्या कहेंगे 800 ही आएगा और मल्टीप्लाइड में आपका 100 आएगा। अब एक हज़ार में 800 जाएगा तो बचेगा आपका 200 और बटे में जो है वो 800 और गुणे में जो है आपका 100। अब इस जीरो से ये जीरो, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, बचा क्या दो सौ बटे आठ। और दो सौ बटे आठ आपका अगर जानते होंगे तो एक चौथाई होता है सौ के बराबर, तो एक बटे आठ होता है आपका दो सौ के बराबर। तो इसका मान आपका कितना आएगा, पच्चीस परसेंट जो है वो आएगा। आप चाहें तो इसे काट के वैसे भी देख सकते हैं, मैं अच्छे से आपको दिखा देता हूँ। दो से आप काटेंगे, दो चक्कू आठ होता है, ये आपका सौ हो जाएगा। अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि चार के पहाड़े में पच्चीस बार में जो है वो सौ जाता है, तो पच्चीस परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा पहला तरीका, इसको रफ कर देते हैं पूरा। दूसरा तरीका मैंने क्या बताया था, x अपॉन एक हजार माइनस एक्स गुणे हंड्रेड। अब x की जगह क्या रखते हैं, x की जगह जितना वो कम तौलता है, एक किलो एक हजार ग्राम के बराबर होता है, पर वो 800 ग्राम ही तौल रहा है, तो सौ दो सौ ग्राम आपका कम तौल रहा है, तो x की जगह आप रखेंगे 200 और बटे में एक हजार में से 200 घटाएंगे तो 800 बचेगा और गुणे में 100। अब इसको काटिए, 100 से ही काटिए आप, सौ दो सौ से काटेंगे दो सौ, चार बार में आठ सौ जाता है, चार सौ इस सौ को काटेंगे तो पच्चीस बार में जाएगा, तो पच्चीस परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। फिर यही चीज को जो मैंने ट्रिक से बताई थी कि आप क्या कर लीजिए, एक किलो को सौ रुपए के हिसाब से मान लीजिए और फिर 900 ग्राम की जो यहाँ पर प्रश्न में 800 दे रखा है, तो 800 जो ग्राम था इसकी वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, अस्सी रुपए हो जाएगी। अब डिफरेंस कितने का आ रहा है, बीस रुपए का आ रहा है, कितने पर आ रहा है, अस्सी पर आ रहा है, गुणे सौ। वही चीज आ गई जो हमने पहले देखी थी, बीस चार बार में, चार से पच्चीस बार में। तो देखिए जो तरीका आपको सबसे बेटर तरीके से समझ में आए, जो आपके दिमाग में बैठा रहे, वही जो है आप याद रखिए और उसी से ही प्रश्नों को कीजिए। जरूरी नहीं कि किसी पर्टिकुलर ने उस तरीके से किया तो आप भी उस तरीके से, आपको क्या बेहतर समझ में आ रहा है, आप किसमें कम समय में कर रहे हैं और कौन सा तरीका आपको लंबे समय तक याद रहने वाला है। फॉर्मूला मैं इसलिए नहीं आपको सजेस्ट करता हूँ क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है, अभी याद है, दो दिन बाद है, चार दिन बाद याद नहीं रहता है। तो आप क्या कीजिए, ऐसे तरीके से कोशिश कीजिए जिसमें कम से कम फॉर्मूला यूज हो। वैसे इसका जो फॉर्मूला ऐसा कुछ कठिन नहीं है, जितने का है उतने से घटा के आप कर दें तो ऐसा कुछ कठिन नहीं है। अब हम क्या करते हैं, इसी प्रश्न में थोड़ा सा और एडवांस लेवल पर चलते हैं। तो उसमें हम क्या देखते हैं, इसी इस वाले को क्वेश्चन को हटा देते हैं, यहीं पर लिख देते हैं प्रश्न को। प्रश्न आपका है कि एक दुकानदार है जो कि अपनी वस्तुओं को तो वीडियो आपको पसंद आ रहा हो, चीज़ें सभी समझ में आ रही हो, तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। आपके लिए सारी मेहनत की जा रही है कि आपको मैथ आ जाए और सभी लोग के अच्छे से अच्छे नंबर मैथ में आए, तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य जो है वो कर दीजिएगा। एक दुकानदार अपनी वस्तुओं का क्रय मूल्य जो है उससे 20% बढ़ा कर लिखता है। ये एक एक्स्ट्रा कंडीशन इसी में दे दी गई है, बढ़ाकर लिखता है और 200 ग्राम कम भी तौलता है। अभी तक हम केवल कम तौलने को लेकर ही देख रहे थे, पर अब थोड़ा सा प्रश्न में एडवांस लेवल पर मैंने कहा चलते हैं, तो कम तौलता है तो उसका प्रतिशत लाभ जो है वो क्या होगा, इसको समझते हैं। देखिए, जो अभी तक तरीका हमने शुरुआत में देखा, सबसे पहले उसी को देखते हैं कि मान लीजिए एक किलो की वैल्यू कितनी है, सौ रुपए के बराबर है, बिल्कुल है। अब प्रश्न में कह रहा है कि वो क्या करता है, अपनी वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है एक्चुअल से 20% बढ़ा कर लिख रहा है। तो 20% अगर बढ़ा कर लिख रहा है तो इसका मतलब क्या है, तब आपकी एक किलो की जो वैल्यू होगी वो इससे 20% बढ़ जाएगी। 100 का आप 20% निकालेंगे तो 20 होगा, तो 120 रुपए हो जाएगी। जब 20% बढ़ा कर लिखता है एक किलो की वैल्यू तब आपकी 120 रुपए के बराबर हो जाएगी। प्रश्न में कह रहा है वो 200 ग्राम कम तौलता है, तो कितना तौल रहा है, 200 ग्राम अगर वो कम तौल रहा है तो आप क्या कहेंगे, वो आपका 800 ग्राम ही जो है वो तौल रहा है। अब 1000 ग्राम ओरिजिनल है, तौल वो 800 ग्राम रहा है, तो कितना ग्राम कम का अंतर आ रहा है, इस 200 ग्राम का आ रहा है। तो यही जब इस रुपए के कंपैरिजन में आप कहेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, तो ये 80 हो जाएगा। इस चीज को समझिए, फिर से मैं एक बार रिपीट करता हूँ कि एक किलो की वैल्यू हमने एक सौ रुपये मानी थी, ठीक है, पर वो कह रहा है कि वो 20% को बढ़ा कर लिखता है क्रय मूल्य, तो वो कितना लिखता है, वो 120 रुपये लिखता है। और बाद में प्रश्न में कह रहा है कि वो 200 ग्राम कम तौलता है, तो हमने तो जो कंप्लीट 100 रुपए के हिसाब से माना था, अगर उसमें अगर आप एक किलो के हिसाब से देखें तो वो 80 रुपए जो है उसी के हिसाब से तौलता है। तो या इसी चीज को आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जब 1000 ग्राम, 1000 जो ग्राम था उसकी वैल्यू 100 रुपए थी, तो 800 ग्राम की कितनी होगी, 80 हो जाएगी। यही आपसे 700 ग्राम की पूछी जाए तो 70 हो जाती, यही आपसे 100 ग्राम की पूछी जाती तो 10 रुपए हो जाती। क्योंकि प्रश्न में आपसे कह रहा था कि वो 200 ग्राम कम तौलता है, यानी वो तौलता कितना है, 800 ग्राम तौलता है, तो 800 ग्राम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 80 रुपए हो जाएगी। कोई दिक्कत नहीं है, बस अब परसेंटेज निकालना है तो किस कितने पे कितना, तो 80 रुपए ये जो है इस पर निकालना है, कितना कम तौलना है, 40 रुपए, तो 40 बटे आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, 40 बटे, और ये प्रॉफिट है आपका, प्रॉफिट परसेंटेज 40 रुपए का प्रॉफिट कितने रुपए पर, 80 रुपए पर गुणे 100। तो इसको सॉल्व करेंगे तो 40 एकन्नम चालीस, चालीस दूना अस्सी, दो से काटेंगे तो ये 50 बार में, यानी 50% आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा।
पचास परसेंट। जिनको ये नहीं समझ में आया चालीस कहाँ से आया, उसको समझिए कि वो एक सौ एक्चुअल वैल्यू होती थी सौ रुपए के बराबर एक किलो की, तो वो अभी तक सौ रुपए पर ही तौल रहा था, पर अब जब उसने बीस परसेंट बढ़ा दिया तो वो अब एक सौ बीस रुपए के बराबर आ जाएगा। एक सौ बीस रुपए के बराबर वो आ गया और वो जो तौल रहा है वो 800 ग्राम यानी 80 रुपए के बराबर तौल रहा है, तो ये 120 और 80 रुपए में कितने का उसको प्रॉफिट हो रहा है, उसे 40 रुपए का हो रहा है। 80 से 120 में आप देखेंगे 40 रुपए का डिफरेंस है, तो 40 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है किस पर, 80 रुपए पर, तो 40 बटे अस्सी गुणे सौ। अब इसी प्रश्न को हम देखते हैं जो हमने अभी फॉर्मूला देखा था उसको भी देखते हैं, क्योंकि कई लोग ऐसे होंगे जिनको ये तरीका थोड़ा सा कठिन लग रहा होगा, ये सारी चीजें प्रैक्टिस में आपको और आसान लगती हैं और फॉर्मूला बेस्ड सरल लग रहा था। तो फॉर्मूला पर आधारित इस प्रश्न को करें। फॉर्मूला देखिए इजी बिल्कुल है, ये मैं इस चीज से सहमत हूँ कि डायरेक्ट वैल्यू रखिए डायरेक्ट आंसर आता है, पर जब स्टेटमेंट में जब प्रश्न में थोड़ी सी चीजें बदल दी जाती है ना, तब वहां पर फॉर्मूला रखने में थोड़ा दिक्कत होता है। तब जो अभी हमने पहला तरीका देखा उसमें हम कैसे भी बदल सकते हैं। तो फॉर्मूला आप क्या रखेंगे, 200 जितना कम तौलना है उतना बटे 1000 माइनस 200 और गुणे 100, तो 200 बटे 800 गुणे 100, इसे सॉल्व करेंगे तो आप क्या 200 चार बार में जाता है और चार को चार बार में नहीं 200 तो। पर एक चीज यहाँ पर यह भी तो ध्यान देने वाला है कि जो प्रश्न है उसमें शर्त 20% बढ़ा कर लिखा गया है, तो इस प्रश्न को हम उस अकॉर्डिंग करते हैं, हमने तो यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया है। देखिए फॉर्मूला बेस्ड ही करेंगे, पहले इसको समझिए। प्रश्न में कह रहा है 20% जो है वो बढ़ाकर, तो आपका बढ़ाकर ओरिजिनल कितना था, 1000 का बाट था, और उसने जब 20% बढ़ा दिया तो आपका 20% बढ़ाने का इसी 1000 का 20% 200 होगा, तो 1000 और प्लस 200 मिलकर कितना हो जाएगा, 1200 आपका हो जाएगा। ठीक है, अब प्रश्न में कह रहा है 200 ग्राम कम तौलता है, तो तौलता कितना है, तो आप कहेंगे 800 ग्राम तौलता है। लिख भी देता हूं आपके समझने के लिए, 800 ग्राम जो है वो कम तौलता है, यानी कि 200 ग्राम कम तौलता है, यानी कि 800 ग्राम जो है वो तौलता है। सूत्र आपका क्या था, 1000 minus M upon M into hundred, ये सूत्र था। अब यहाँ पर आप मान रखेंगे तो 1000 में से एम घटाएंगे, एम का मान क्या यहाँ पर रखेंगे, 800 रखेंगे, तो 1000 में 800 घटाएंगे तो ऊपर आएगा 200 और बटे में बटे में एम है, एम का मान क्या है 800 और गुणे में 100। अब इस चीज को समझिए, आपने यहाँ पर जो मान रखा है एम का, यहाँ पर लिखा था ना 1000 माइनस एम, तो आपने क्या रखा है 1000 में से एम इस 800 को घटाकर 200 लिख दिया, पर ये जो मान आपका है ये 1000 नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर 1200 बढ़ा दिया गया है। तो इस चीज को समझिए कि ये जो 200 मैंने यहाँ पर लिखा है इसकी जगह आपका क्या होगा, 1200 माइनस एम।
अब 1200 की आपका ये वैल्यू जो हमने निकाली थी, m की वैल्यू अब आप 800 रखेंगे तो यहाँ पर मान कितना आएगा, तब आपका यहाँ पर मान 400 आएगा। बस इस चीज को अगर आप समझ गए तो इस प्रश्न को आसानी से कर लेंगे। अब 400 दो बार में 800 में जाता है और 100 बटे दो आपका 50% जो है वो आंसर हो जाएगा, जो कि हमने पहले वाले तरीके से भी निकाला। अब देखिए ये यहाँ पर थोड़ा सा देखने में मैंने क्या कहा था, जब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आएंगे उसमें स्टेटमेंट बहुत सी चीज़ें जोड़ी जाएंगी, तब ये फॉर्मूला वाला आपको थोड़ा सा कठिन लग सकता है। बाकी जो पहले हमने तरीका देखा परसेंटेज मान के, वो आप आसानी से प्रश्न की लैंग्वेज के अकॉर्डिंग अपने प्रश्न की को कैसे भी बदल सकते हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए एक प्रश्न और देख लेते हैं, आपको भी फिर एक प्रश्न हम करने के लिए देंगे। वीडियो को हम बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं कर रहे हैं, आधा आधा घंटा लगभग थोड़ा थोड़ा करके प्रैक्टिस कर रहे हैं और इंटरेस्ट अपना बनाए रखिए मैथ में, ताकि जब तक पेपर हो तब तक कुछ ऐसे टॉपिक हों जब एकदम आपके दिमाग में बैठे हों। जब कुछ चीज़ें मैथ में आ जाती हैं ना तो फिर बाकी चीज़ें भी सरल लगने लगती हैं। तो इसको रफ करते हैं और देखते हैं आपका प्रश्न। सेम इसी टॉपिक पर ही जो अभी हमने देखा वैसे ही आपको इसको भी करना है। प्रश्न कह रहा है कि एक बेईमान दुकानदार क्या करता है, अपनी वस्तुओं को 10% लाभ पर बेचने की बात करता है, लेकिन वो करता है क्या है कि एक किलो की जगह 800 ग्राम वजन ही काम से लाता है, तो उसका लाभ परसेंटेज आपको बताना है। सेम शॉर्ट तरीके से हम करेंगे ताकि कम समय में आप चीज़ों को सीख सकें। देखिए 800 ग्राम वो जो व्यक्ति है, दुकानदार है, वो जो है वो तौलता है बिल्कुल। और ये भी समझिए वो जो और जो प्रश्न में ले रखा है 10% लाभ पर बेचने की बात, इस चीज़ को भी समझिए। जो 10% लाभ है अगर उसके आधार पर आप देखें तो टोटल एक हज़ार ग्राम के आधार पर आपका एक हज़ार सौ जो है वो हो जाएगा, जो कि वो इस 10% लाभ को लेकर प्रश्न में लिखा हुआ है। क्योंकि जो आप लाभ की बात करेंगे वो टोटल पर लेगा ना, ये थोड़ा नहीं मतलब है कि वो एक किलो की जगह पर 800 ग्राम ले रहा है तो 800 पर नहीं, टोटल जो आपका 1000 ग्राम है उस पर वो क्या चाहता है कि एक जो 10% है वो लाभ बेचने की बात कर रहा है, तो ग्यारह हजार, ग्यारह हजार नहीं ग्यारह सौ पर जो ग्राम है उसके आप कहते हैं कि वो पैसे लेता है। तौलता वो 800 ग्राम है, तौलता जो है वो 800 ग्राम है, पर वो जो पैसे ले रहा है वो ले रहा है इस 1100 ग्राम के पैसे लेता है। तो अब सबसे पहले ये बताइए कि उसे कितना प्रॉफिट हो रहा है। तो आप आसानी से कह सकते हैं कि इन दोनों का जो डिफरेंस है तीन सौ रुपये, वो उसे जो है वो लाभ हो रहा है। आप खुद सोचिए कि एक दुकानदार है, वो तौल आठ सौ रुपये ग्राम का रहा है और पैसे वो ग्यारह सौ ग्राम के ले रहा है, तो तीन सौ ग्राम जो दोनों में अंतर आ रहा है उतने का उसे लाभ हो रहा है। अब आपसे पूछा जा रहा है क्या कि परसेंटेज बताइए, लाभ परसेंटेज बताइए। तो आपको मैंने क्या कहा है, जितने का लाभ हो रहा है वो, जितने पर लाभ हो रहा है यानी कि 800 और गुणे 100। है आसान सा प्रश्न, केवल समझाने के लिए मैंने ये स्ट्रक्चर बनाया, ये तो सारी चीजें आपको अपने दिमाग में करनी होती है। आप प्रश्न सुनते सुनते आंसर बता सकते हैं। तो आप इसको सॉल्व करेंगे, जीरो से जीरो कटेगा, इस जीरो से ये जीरो कटेगा। सौ बटे आठ की बात करें या आप इसको मल्टीप्लाइड भी पहले कर सकते हैं, तो आपका तीन सौ बटे आठ होगा। अब तीन सौ बटे आठ जो है इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत जो है वो आपका हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। तो आप इस टाइप से इन प्रकार के प्रश्नों को आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपके प्रश्न का जो डाउट वगैरह होगा, अलग-अलग टाइप के हमने इतने प्रश्न कराए उनसे क्लियर हो गया होगा। तो अब एक प्रश्न हम आपके लिए भी देते हैं जिसको आप सॉल्व कीजिए और बताइएगा वीडियो के मेन कमेंट में इसका आंसर टाइप करके, और कोशिश ज़रूर कीजिएगा जो लगातार डेली वीडियो देख रहे हैं, प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रश्न में थोड़ा सा मैं आपको चेंज कर दूंगा, अभी तक लाभ की बात आ रही थी, मैं हानि वाला आपको एक प्रश्न देता हूँ। इन सभी चीज़ों को रफ करते हैं और देते हैं हम आपको एक प्रश्न, और वो प्रश्न देखने से पहले वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, आपके लिए सारी मेहनत की जा रही है, आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता रहता है, तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा, और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च करके भी Balaji Study Adda टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये शाम के आठ बजे जो है वो लाइव देख रहे हैं, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो ये है आपका प्रश्न जिसको आपको सॉल्व करना है और वीडियो के मेन कमेंट में आंसर बताना है। प्रश्न आपका है कि एक दुकानदार दस प्रतिशत हानि पर बेचने का दावा करता है, लेकिन वो एक किलो की जगह सात सौ ग्राम ही वजन तौलता है, तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा। बहुत ही चीज़ों को हमने इससे रिलेटेड देख लिया, तो उम्मीद करते हैं सभी का एकदम धुआंधार सही आंसर आएगा। और सभी लोग आंसर जरूर टाइप किया करिए, आपका गलत सही जो भी आता है प्रैक्टिस करेंगे। आप जब खुद इंटरेस्ट लेंगे तब मुझे भी इंटरेस्ट आएगा आपको पढ़ाने में। तो सभी लोग बताइएगा आंसर। फिर मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में। एक दोपहर की लाइव टाइमिंग भी दोपहर के तीन बजे चल रही है, उसमें हम प्रैक्टिस करा रहे हैं अलग-अलग जो सेट है SUPERTET के, UPTET के लिए भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, तो वो भी आप दोपहर के तीन बजे आकर लाइव देख सकते हैं। तो मिलते हैं चलिए फिर अगले वीडियो में इसी प्रश्न के सॉल्यूशन के साथ और इसके अगले टाइप के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.